हलो गाइस मैंने चार से पांच दिन पहले एक वीडियो अप्लोड की थी जिसमें मैंने आपको बताया था Paytm HD FC क्रेडिट कार्ड आप लोग कैसे अप्लाई करेंगे कोई जोइनिंग फी नहीं थी और दोस्तों lifetime free credit card था आपको कोई भी apply करवाने की जरूर नहीं थी और इसके साथ में आपको कोई income proof देने की जरूर नहीं थी तो दोस्तों यह आप लोगों को बिल्कुल करना है वीडियो का लिंक आप लोगों को डिस्ट्रीट बॉक्स में मिलेगा और आई बटन पर मिलेगा तो यह वीडियो देखने के बाद में आप लोग वो वीडियो देखिएगा क्योंकि जो भी आपके कोईशन होंगे उसके अंशर तो मिलने वाले हैं और जो लोगे डा क्रेट कार्ड है फिजिकल क्रेट कार्ड वो मुझे रिसीव हो जाएगा और यहां पर आप लोग देख सकते हो डियर एजडी अपसी बैंक कार्ड मेंबर यहां पर आप लोगों को दिख रहा है डिश्पैच हो चुका है ब्लू डॉट की तरफ से मुझे यह मिलना है दोस् तो यह निव वीडियो है मैं कोई फेक वीडियो नहीं बना रहा हुँ दोस्तों यहां पर मेरा क्रेट कार्ड है वो पूरी तरीके यहां पर पर अप्रूब हो गया है इसके अलावा दोस्तों मैं आप लोगों को बता दूँ जब तक आपके पास में फिजिकल क्रेडिट का आप लोगो कुछ इस तरीके का एक section मिलेगा credit card इस पर जब आप लोग क्लिक करोगे तो कुछ इस तरीके का आपका credit card यहां पर show करेगा आप लोग दे सकते हो paytm HDFC bank लिखा है और यहां पर HDFC का logo वगारा सब कुछ मिलेगा अब दोस्तों यह बिलकुल live proof के साथ में आप लोगों मैं दिखा रहा हूँ यहां पर मेरा नाम लिखके आ रहा है राजन कुमार और जैसे view card details पर मैं click करूँगा तो यहां पर click करने के बाद में आप लोग के सामने कुछ इस तरीके का option आजाएगा जिसमें मेरा उपर registered phone number होगा और यहां पर मुझे capture फिल करना है और यहां पर continue करना है जैसे मैं continue पर click करूँगा यहां पर OTP verification होगा और जैसे OTP में डालूँगा यहां पर मेरे card की सारी detail आ जाएगी जिसका use करके मैं कहीं पर भी online shopping कर सकता हूँ क्योंकि अभी तो यह मेरे पास में digital है जैसे मेरे पास physical आएगा इसको मैं offline भी use कर सकता हूँ तो दोस्तों कुछ इस तरीके से आप लोग यहां पर credit card को use कर सकते हो और कैसे आप लोग को यहां पर limit देखने को मिलेगी वो मैं बता दूँ आपकी email id पे एक email आया होगा HDFC bank की तरफ से कुछ इस तरीके का आप लोग दे सकते हो यहां पर मुझे 90,000 रुपए की limit मिली है आप लोग दे सकते हो 90,000 रुपए की limit मिली है मेरे पास में जितने भी credit card हैं उनमें दोस्तों 90,000 की limit बिल्कुल भी नहीं है और अभी RBI की guidelines के हिसाब से दोस्तों यह जो limit दी गई है बहुत जादा है और दोस्तों मेरे पास में दो credit card है कैसे दो credit card है वो भी मैं बता दूँ मैंने अपने एक दोस्त का भी apply करवाया है वो कोई youtuber नहीं है वो स्रीफ एक normal सी job करता है जिसमें उसके पास में income prove भी नहीं है उसका मैंने apply कि जैसे मैंने आप लोग को बताया था कि swap का नाम डालना है उसके बाद में उसने भी same वही किया उसने भी swap का नाम डाल दिया fake आप लोग डाल सकते हो यहां पर किसी भी दोस्त का आप लोग swap का नाम डाल सकते हो verification के लिए अगर physical bank कोई आता है तो आप लोग verification करा सकते हो लेक card, pen card, photo यह चीज उससे मांगी गई है इसके अलावा कुछ भी नहीं मांगा गया है और जैसे उसने यह सब कुछ का दे दिया उसके वादने KYC हो गई उसकी और उसको भी digital credit card वहां पर receive हो गया है तो दोस्तों अगर आपके साथ में भी कुछ इस तरीके से है तो आप लोग यह process complete करना होगा आप लोग को उसको ID देनी पड़ेगी आपका pen card, आधार card और साथ आपको एक photo भी देनी पड़ेगी यह जैसे आप process complete करोगे आपके PTM HDFC bank जो credit card है वहां पर show होने लगेगा अब बात करते हैं जिसके पास में HDFC का bank है उसको क्या करना पड़ेगा तो दोस से पूछा गया था कि आपने credit card को apply किया है या नहीं दोस्तों मैंने बता दिया सारी detail तो वहां पर मेरा जैसे मैंने बताया 24 घंटे के अंदर मेरा approve हो गया और मेरे Paytm पे show होने लगा यह credit card अब बात करते हैं जिन लोगों के में यह offer नहीं show कर रहा है वहां पर SBI show कर रहा वहां पर आप लोग apply कर सकते हो तो दोस्तों अगर आपको SBI का वहां पर apply करवाना है तो आप लोग को SBI का charge पता होना चाहिए 499 रुपए हर साल लगेगा और जिन लोगों के में HDFC का offer आ रहा है लेकिन उनमें लिखके आ रहा है lifetime free नहीं है तो दोस्तों आप लोगो 49 रु को वहां पर subscription free मिल ला है उसके अलावा दोस्तों वहां पर आप लोगो काफी सारे benefit मिलने वाले है तीन percent का cashback तो मिलने वाला है अगर आपका कोई और doubt है आपके कोई question है तो आप लोग comment box में मुझसे पूछ सकते हैं लेकिन मैं अगर आप लोगो suggest करूँ तो आप लोग HDFC का credit card आप लोग apply कर लीजिए क्योंकि इसमें आप लोगो सबसे ज़्यादा limit मिलने वाली है मुझे तो 90,000 की मिली है लेकिन मेरे दोस्तों एक लाक रुपए यूज कर लेते हो 6 मेने या 3 मेने के अंदर तो आपका जो यह charge है वो खतम हो जाएगा आपके लिए free हो जाएगा दोस्तों कुछ इस तरीके से आप लोग वहाँ पे use करके यहाँ पे जो इसका charge है उसको खतम कर सकते हो यह सभी दोस्तों सभी users के लिए अलग-अल नहीं पड़ेगा जैसे ही मेरे पास में यह credit card receive हो चाहे तो दोस्तों मैं वीडियो बना के आप लोगो जरूर बताऊंगा किस तरीके से आप लोग इसको यूज करोगे और कितने में आपकी लिमिट है उसमें आपको कोई भी charge देना नहीं पड़ेगा दोनों credit card का जो होगा वो मैं दोनों का आप लोगों को अन्बॉक्स करके दिखाने की कोशित करूँगा और charges बताने की कोशित करूँगा तो I hope दोस्तों आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी वीडियो अच्छी लगी हो तो like कर दे और अभी तक आपने मेरी चैनल को subscribe नहीं किया है तो subscribe कर ताकि आने वाली वीडियो को notification आप तक मिलती रहें